जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि भूत प्रेत कब लगता है और ऐसे हम क्या उपाय करें जिससे हमें कभी भी प्रेत बाधा ना लगे। देखिए, हमारे जीवन में कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं, कुछ ऐसी विकट परिस्थितियाँ हमारे जीवन में बन जाती है जिस समय पर हम भूत प्रेत की बाधा से ग्रस्त हो जाते हैं, हमारे ऊपर प्रेत लग जाते हैं, हमारे ऊपर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव आ जाता है। लेकिन कुछ गलतियाँ होती हैं जिसके कारण हमारे साथ ये परिस्थिति होती है। लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो बिना किसी गलती के भी इन शक्तियों के प्रभाव में आ जाते हैं और वो जो कारण होते हैं वो उनके जीवन में स्वयं ही लिखे होते हैं, वो उसके पीछे उसके उत्तरदायित्व नहीं होते हैं, यानी वो उत्तरदायी नहीं होते हैं कि वो अपनी गलती के कारण इस कार्य में फंसते हैं, इस परेशानी में फंसते हैं। तो उसी से संबंधित ये वीडियो है, तो आप वीडियो को पूरा सुनिएगा कि भूत प्रेत आपके जीवन में कब आपको लगते हैं। देखिए, उन व्यक्तियों को भूत प्रेत की बाधा लगती है, उन्हीं के ऊपर प्रेत का प्रभाव आता है। एक तो जिनका चंद्रमा कमज़ोर होता है, यानी अगर आपकी कुंडली में आपका चंद्रमा कमज़ोर है या राहु से या केतु से पीड़ित है या शनि ग्रह से पीड़ित है, तो ऐसी परिस्थिति में ऐसे व्यक्ति को प्रेत बाधा बहुत जल्दी लगती है। दूसरी बात, जिनका खून पतला होता है, जिनका ब्लड पतला होता है, ऐसे व्यक्तियों को भी आसानी से प्रेत लग जाते हैं। तीसरी बात, जिन व्यक्तियों की इच्छा शक्ति कमज़ोर होती है, यानी जिसको विल पावर बोला जाता है, अगर वो शक्ति अगर आपकी कमज़ोर होती है तो ऐसी परिस्थिति में आपके ऊपर प्रेत हमला कर देते हैं। चौथी बात, जो बहुत ज़्यादा डरावनी प्रवृत्ति के होते हैं, यानी जो डरते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों में उन्हें डर लगा रहता है, अकेलेपन से उनको डर लगता है, अकेले में रहने से वो भयभीत हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातों से डर जाते हैं, यानी जो व्यक्ति जन्मजात डरपोक होते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को भी प्रेत आसानी से पकड़ लेते हैं और अपना पूरा प्रभाव उनके ऊपर दिखाते हैं। जिनका जन्म, ऐसे व्यक्ति जिनका जन्म ग्रहण काल में हुआ है, यानी जब ग्रहण पड़ रहा था उस समय पर ऐसे व्यक्ति का जन्म होता है, तो ऐसे व्यक्तियों के ऊपर भी बहुत जल्दी प्रेत बाधा लग जाती है। या फिर जिन व्यक्तियों का जन्म अमावस्या के दिन होता है, ऐसे व्यक्तियों के ऊपर भी प्रेत बाधा का प्रभाव आ जाता है। तो ये कुछ ऐसे कारण होते हैं जिसमें व्यक्ति स्वयं उत्तरदायी नहीं होता। आप ये कह सकते हैं ये उसका प्रारब्ध है, ये कष्ट शायद उसके पाप कर्मों के कारण उसकी कुंडली में लिखा गया। क्योंकि जब आपकी जैसी ग्रह परिस्थिति होती है, आपके जैसे कर्म होते हैं, अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो आपका जन्म अच्छी ग्रह परिस्थिति में होता है। लेकिन अगर आप बुरे कर्म करते हैं, आपका प्रारब्ध अच्छा नहीं है, तो आपका जन्म बुरी ग्रह परिस्थिति में होगा और वही ग्रह परिस्थिति आपको जीवन भर कष्ट प्रदान करती रहेगी। तो ये आपका प्रारब्ध है, आपके कर्म ही है कि आपको ऐसी ग्रह परिस्थिति में जन्म मिलता है। तो अब ये बात आती है, हम ऐसा क्या करें जिससे हमारे जीवन में ये प्रेत बाधा ना लगे, हम इस कष्ट से कभी भी जीवन में पीड़ित ना हो। तो अगर आप ये कुछ छोटे-छोटे उपाय करते हैं, यानी उपाय भी नहीं कह सकते, अगर आप छोटी-छोटी पूजा करते हैं, अपनी दिनचर्या में इन चीज़ों को शामिल कर लेते हैं, तो आपके ऊपर जीवन में कभी भी प्रेत बाधा नहीं लगेगी। देखिए, सबसे पहले तो ऐसे व्यक्तियों को अपने जीवन में एक बात याद रखनी चाहिए, उनको सुबह और शाम कम से कम एक माला गायत्री मंत्र की अवश्य ही करनी चाहिए। एक माला में 108 बार जाप किया जाता है, तो 108 बार जाप उनको गायत्री मंत्र का एक बार सुबह और एक बार शाम जरूर करना चाहिए। और कोशिश ये करें कि आप ये जाप दोनों समय करें, एक समय बिल्कुल नहीं, दोनों समय आपको ये जाप करना है। दूसरा, सुबह नहा धो करके आपको अपने इष्ट देवता के सामने घी का दीपक लगाना चाहिए। घी देशी घी होना चाहिए। नहा धो करके स्वच्छ हो करके आपको देशी घी का दीपक अपने इष्ट देव के आगे लगाना चाहिए। तीसरा उपाय, आपको सुबह उठ करके हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए। जो लोग हनुमान जी की उपासना करते हैं, बजरंग बली की उपासना करते हैं, उनको कभी भी जीवन में कोई नकारात्मक ऊर्जा परेशान नहीं करती है। तो इस तरह के जातकों को ये कार्य जरूर करना चाहिए कि वो हनुमान चालीसा का पाठ करें और बजरंग बाण का पाठ करें। जिस घर में सुंदर कांड का पाठ होता है, उस घर में कोई भी ऊपरी बाधा असर नहीं करती है। ये सुंदर कांड का अपने आप में बहुत बड़ा प्रभाव होता है। तो ऐसी परिस्थिति में आपको सुंदर कांड का पाठ अपने घर में जरूर करना चाहिए। और अगर आप रोज नहीं कर सकते तो मंगल और शनिवार के दिन तो आपको जरूर ही सुंदरकांड का पाठ अपने घर में करना चाहिए। ऐसे जातक जिनकी परिस्थिति ये होती है जो मैंने ऊपर बताई है, ऐसे व्यक्तियों को माँ काली की भी पूजा करनी चाहिए, क्योंकि माँ काली प्रेत बाधा से कहीं ना कहीं आपका बचाव करती हैं। और जो लोग माँ काली की पूजा करते हैं उनके ऊपर नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बहुत ही कम आता है। तो ऐसी परिस्थिति में अगर आप खुद ही जाकर कोई त्रुटि कर बैठें तो वो बात अलग है, अन्यथा माँ काली आपका बचाव करती है। तो ऐसे बच्चों को माँ काली की पूजा करनी चाहिए।
जिनके ऊपर इस तरह की पर, परिस्थिति होती है, ऐसे व्यक्तियों को रोज़ सुबह उठ करके सूर्य को तांबे के लोटे से जल ज़रूर देना चाहिए। ये बहुत ही छोटा कार्य है और सूर्य को जल तो सभी व्यक्तियों को देना चाहिए, क्योंकि सूर्य को जब आप जल देते हैं तो आपको आरोग्यता प्राप्त होती है। तो ऐसी परिस्थिति में सूर्य को आपको सुबह तांबे के लोटे से जल देना चाहिए। और रात के समय कोशिश ये करें कि आप रोज़ रात में गूगल और लोबान की धुनी अपने घर में करें, उसको अपने घर के हर कोने में घुमाएं, ऊपर नीचे सब जगह, कोई भी ऐसा कोना ना हो जहाँ पर आप उस धुनी को ना घुमाएं। केवल लैट्रिन और बाथरूम को छोड़ करके आपको हर कोने में गूगल और लोबान की धुनी देनी ही देनी चाहिए। साथ ही आप इस बात का भी ध्यान रखें कि रात के समय 12 बजे से लेकर के 3 बजे तक कोशिश ये करें कि आप घर से बाहर ना निकलें और रात के समय वट वृक्ष के नीचे, इमली के पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे, इन वृक्षों के नीचे से आप ना निकलें तो सबसे उत्तम रहेगा। किसी नदी सरोवर के सा, सामने से आप ना निकले 12 से 3 के बीच में, यानी रात्रि के 12 से 3 के बीच में आप इन बातों का ध्यान रखें। शमशान घाट के सामने से ना निकलें। इन चीज़ों का, यानी छोटी-छोटी जो चीज़ें होती हैं, अगर आप इनका ध्यान करते हैं तो आप बहुत बड़ी-बड़ी मुसीबतों से बच जाते हैं। तो इस तरह के जातकों को इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। और जो ये ऊपरी बाधाएं होती हैं ये रात के समय में ज़्यादातर प्रभावी होती हैं। तो रात को यही कोशिश करें कि आप लेट नाइट बाहर ना जाएं। और रात के समय पे अंधेरा होता है तो ऐसी परिस्थिति में आपका पैर भी किसी उल्टे सीधे सामान पर आ सकता है, क्योंकि रात के समय बहुत लोग ऐसे होते हैं जो उतारा चौराहे पर रख देते हैं या चौराहे पर कोई भी क्रिया कर देते हैं, वो क्रिया करके चले जाते हैं। लेकिन कई बार जो मासूम लोग होते हैं जिनको किसी प्रकार का ज्ञान नहीं होता, उनका पैर उस पर आ जाता है तो वो परेशानी उनके साथ जुड़ जाती है, तो वो बहुत परेशान होते हैं। तो इसलिए आपको रात के समय कोशिश ये करें कम ही निकलना पड़े तो ज़्यादा उत्तम है। तो मित्रों ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।